नमस्कार, Jansatya News में आपका स्वागत है। मैं हूं सुनैना सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। Corona Virus को लेकर देश के कई राज्यों में Lockdown है, जिसकी वजह से सड़कें सुनसान नजर आ रही हैं। Police भी राज्यों की सीमाओं पर मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी कर रही है। जिन राज्यों की सीमाएं सील की गई हैं, वहां पर Police Checking के बाद ही लोगों को राज्य में आने और जाने की अनुमति दे रही है। साथ ही जिन ऑफिसों की छुट्टी नहीं है, वहां के कर्मचारियों को भी ऑफिस आने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, जो कर्मचारी Delhi में रहते हैं और उनका ऑफिस Noida में है, तो उन कर्मचारियों के I card चेक करने के बाद ही सीमा में दाखिल होने दिया जा रहा है। वहीं दुनिया भर के साथ ही भारत में भी महामारी Corona Virus के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। देश भर के 10 से ज्यादा राज्यों में सरकार ने Lockdown का ऐलान किया है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग लगातार घरों से बाहर निकल रहे हैं। अब इस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सख्ती दिखाई है। पीएम ने ट्वीट करके लिखा कि लोग Lockdown का पालन नहीं कर रहे हैं, राज्य सरकारें कानून का पालन करवाएं। उन्होंने अपने ट्विटर पर लिखा कि Lockdown को अभी भी कई लोग गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, कृपया करके अपने आप को बचाएं, अपने परिवार को बचाएं, निर्देशों का गंभीरता के साथ पालन करें। राज्य सरकारों से मेरा अनुरोध है कि वो नियमों और कानूनों का पालन करवाएं। वहीं शिवसेना नेता संजय राउत ने पीएम मोदी के ट्वीट को लेकर पलटवार किया है। संजय राउत ने ट्वीट पर लिखा कि हमारे प्रधानमंत्री की चिंता है कि Lockdown को अभी भी लोग गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। प्रिय प्रधानमंत्री जी, आपने डर और चिंता के माहौल में भी त्योहार जैसी स्थिति कर दी है, तो ऐसा ही होगा। सरकार गंभीर होगी तो जनता गंभीर होगी। उधर देश भर में Corona Virus के मामलों में तेजी आई है। मरीजों की संख्या 419 हो गई है। कोरोना की चपेट में अब तक 8 लोगों की जान गवा जा चुकी है। पिछले 24 घंटे में पूरे देश में 50 से ज्यादा नए मरीज आए हैं और 3 की मौत हुई है। दिल्ली, राजस्थान, बिहार, पंजाब, उत्तराखंड के अलावा छत्तीसगढ़, झारखंड, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश में Corona Virus की वजह से 31 मार्च तक Lockdown है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के 16 जिलों को भी 25 मार्च तक Lockdown किया गया है। वहीं दूसरी तरफ महाराष्ट्र में Corona Virus से तीसरी मौत हुई है। मरने वाला, मरने वाला शख्स फिलीपींस का रहने वाला है और उसकी मौत रविवार को हुई थी। हालांकि वो पहले कोरोना पॉजिटिव था, लेकिन बाद में नेगेटिव हो गया। इसके बाद उसे मुंबई के कस्तूरबा हॉस्पिटल से प्राइवेट, प्राइवेट हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया था। डॉक्टरों का कहना है कि गुर्दा फेल हो जाने की वजह और सांस लेने में दिक्कत के कारण उसकी मौत हुई है।
अब बात करते हैं शेयर बाजार की, तो दुनिया भर के शेयर बाजारों पर कोरोना का कहर लगातार जारी है। इसकी वजह से ही सोमवार को भारतीय शेयर बाजार में भारी गिरावट देखी गई। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 2307 अंकों की भारी गिरावट के साथ 27,608 पर खुला। गिरावट की वजह से सेंसेक्स में लोअर सर्किट लगा है और कारोबार 45 मिनट के लिए रोक दिया गया। इसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी करीब 800 अंक की गिरावट के साथ 7,945 पर खुला। सुबह नौ बजकर चालीस मिनट तक सेंसेक्स 2775 अंक टूटकर 27,140 पर पहुंच गया। इसके बाद निफ्टी भी थोड़ी देर में ही 7,941 तक पहुंच गया। करीब 860 शेयरों में गिरावट है। सिर्फ 90 शेयरों में तेजी देखी गई है। सेंसेक्स के सभी शेयर लाल निशान में हैं। कोरोना की वजह से सोमवार को समूचे एशियाई शेयर बाजारों में भारी गिरावट देखी गई है। दुनिया के कई देशों द्वारा दिए गए राहत पैकेज से बाजारों को कोई सहारा नहीं मिला है और निवेशकों की बेचैनी बरकरार है। कोरोना को लेकर अब संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटरेस का भी बयान सामने आया है। एंटोनियो ने कहा है कि covid 19 का संकट संयुक्त राष्ट्र के 75 साल के इतिहास का पहला बड़ा संकट है। इस महामारी से आर्थिक मंदी का भी खतरा गहरा गया है। इसलिए सभी विश्व के बड़े नेताओं से अपील है कि वो साथ आएं और इस चुनौती का सामना करें। आपको बता दें कि कोरोना वायरस की वजह से अब तक पूरी दुनिया में तेरह हजार से ज्यादा लोगों की जान चली गई है। Italy, Spain, America, France, Sri Lanka और भारत समेत दुनिया के कई देशों में Lockdown है। 35 देशों में करीब 90 करोड़ लोग अपने घरों में कैद हैं। वहीं इटली में ये भयानक वायरस त्रासदी साबित हुआ है। मरने वालों की संख्या 4,800 के पार पहुंच गई है। भारत में कुल 419 संक्रमितों की संख्या है, जिसमें 24 लोगों को बचाया गया है, जबकि देश में कोरोना की वजह से 8 लोगों की जान चली गई है। उधर कोरोना से जूझ रहे क्रोएशिया में रविवार को तेज भूकंप के झटके महसूस किए गए। आपको बता दें कि राजधानी जगरेब को कोरोना वायरस के संक्रमण के मद्देनजर आंशिक तौर पर बंद रखा गया है। वहीं भूकंप की वजह से लोग घबरा गए और अस्पतालों को खाली कराना पड़ा। इस दौरान बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ, जिसमें राजधानी का मशहूर गिरजाघर भी शामिल है। यूरोपीय भूकंप एजेंसी EMSC ने बताया कि सुबह छह बजकर तेईस मिनट पर पाँच पॉइंट तीन दशमलव तीव्रता का भूकंप आया, जो पिछले 140 साल का सबसे तेज भूकंप है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। हमारी और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।